सदियों से मनुष्य रोज मर्रा के कई कामों में हवा का इस्तिमाल करता रहा है। ये विंड मिल 1800 के दशक में निर्मित क्लासिक डच शेली की विंड मिल का एक उधारन है। को एक बड़े पैमाने पर डेवलप करने के बारे में सोचा जाने लगा। 1990 के दशक के अंत तक बड़े बड़े विंड फार्म दिखाई देने लगे। और हवा से उत्पन, बिजली व्यावसाइक रूप से उपलब्ध होने लगी। आधुनिक विंड टर्बाइन के तीन भाग होते हैं रोटर ब्लेड्स, नसल और टावर। जादतर विंड टर्बाइन्स में तीन रोटर ब्लेड्स होते हैं जो 100 फीट तक लंबे हो सकते हैं ब्लेड्स विंड एनर्जी को मेकिनिकल एनर्जी में बदलते हैं विंड टर्बाइन के ब्लेड्स एक हवाई जहाज के पंखे की तरह दिखते हैं वे उपर से curved और नीचे से flat होते हैं Blade के उपर बहने वाली हवा को थोड़ा ज्यादा लंबा रास्ता तै करना पड़ता है इसलिए उसके नीचे बहने वाली हवा के साथ रहने के लिए उसे ज्यादा तेज चलना पड़ता है बर्नौली का सिध्धान्त कहता है कि हवा की गती में ये अंतर ब्लेड के इड़गिर्द एक pressure difference create करता है ये pressure difference एक lift force को जन्म देता है जो टर्बाइन ब्लेड को घुमाने के लिए जिमिदार है नसिल के अंदर wind turbine में बिजली पैदा करने के लिए जिमिदार सभी उपकरण मौजूद होते हैं सभी तीन rotor blade hub से जुड़ी होती है hub धीरे धीरे gearbox से जुड़ी एक shaft को घुमाता है जो बदले में बिजली के generator को पावर देने के लिए जिमिदार एक और shaft को तेजी से घुमाता है इसके बाद बिजली को विद्ध ग्रिड के माध्यम से ग्रहकों को distribute किया जाता है एक औसत utility scale wind turbine की क्षमता लगभग 2 MW होती है जो 500 normal size के घरों के लिए परियाप्त है tower wind turbine के structure को support प्रदान करता है और rotor blades को जमीन से उपर उठाता है ताकि वे निरंतर और ज्यादा ताकतवर हवाओं का इस्तिमाल कर सके इस प्रयोग में हम बिजली उत्पन करने के लिए wind turbine के एक skilled model का उप्योग करेंगे ये विशेश model धाई फुट लंबा है और इसके blades एक फुट लंबे हैं ये औसत utility sized वाले turbine से लगभग 100 गुना छोटा है हलाकि इसमें सभी जरूरी parts है tower, नसिल और rotor blades अभी इस wind turbine द्वारा wind energy, electrical energy में बदली जा रही है voltmeter ये जाँच रहा है कि turbine द्वारा कितनी बिजली का उत्पादन किया जा रहा है हमारी turbine लगभग 0.8 volt बिजली का उत्पादन कर रही है जो एक छोटे LED को जलाने के लिए काफी है और अधिक बिजली पैदा करने के लिए हम क्या बदलाव कर सकते हैं इस वीडियो को यहीं रोके हैं और कुछ बदलावों के बारे में सोचें turbine के output को बढ़ाने के कुछ तरिखों में शामिल हैं तेज हवा, ब्लेड का एंगल बदलना, ज्यादा लंबी ब्लेड का उपयोग और एक बड़ी जनरेटर का उपयोग विंड पावर के समर्थक भी हैं और विरोधी भी आए नजर डालते हैं विंड पावर के इन विभिन पहलूँ पर विंड पावर के कुछ फायदे इस प्रकार हैं बिजली बनाने के लिए विंड टर्बाइन हवा का इस्तिमाल करती है जो की एक प्राकृतिक और रिनियोबल एनरजी का स्रोथ है विंड टर्बाइनों की निर्माण के लिए फॉसिल फ्यूल के आवश्यक्ता तो होती है लेकिन टर्बाइन बनने और चलने के बाद उनकी कोई जरूरत नहीं पड़ती विंड पावर में होने वाला अधिकांश खर्च टर्बाइन की स्थापना के साथ ही जुड़ा होता है विंड टर्बाइन को लगभग कहीं भी लगाया जा सकता है जहां निरंतर और अनुकूल हवाईं चलती है विंड पावर के नुकसान कुछ इस तरह से हैं फिलहाल विंड पावर दूसरे non-renewable technologies को सिर्फ supplement करने में सक्षम है कुछ अध्यनों से पता चला है कि विंड टर्बाइनों के शोर और बिजली की flickering आसपास रहने वाले लोगों के लिए बीमारी का कारण बन सकती है कुछ environmentalists का कहना है कि बड़े wind farms स्थानिय वन्ने जीवों के behavior को प्रभावित कर सकते हैं wind turbine का निर्मान सभी स्थानिय निवासियों को समान रूप से प्रभावित नहीं करता लेकिन कुछ cases में आसपास की property rates कम हो सकती है क्या wind power के global benefits इन स्थानिय कम्यों की भरपाई कर पाएंगे ये हम सभी के लिए चर्चा का एहम विशह है जिबकि हमारी energy needs और पर्यावरन का बन सकती है